Welcome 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 guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट वीडियो में। जैसा कि आपको पता है वीकेंड्स पे हम nifty एंड bank nifty का सेपरेट डिटेल एनालिसिस लाते हैं। तो इस वीडियो में हम bank nifty का डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं। नेक्स्ट पूरे वीक के लिए भी क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स होंगे, कैसे आप ट्रेड बना सकते हैं, कैसा ओवरऑल मार्केट का ट्रेंड देखने को मिल सकता है, पूरे वीक के लिए भी बात करेंगे एंड मंडे स्पेसिफिक लेवल्स की भी बात करेंगे कि मंडे इंट्राडे के लिए क्या लेवल्स इंपॉर्टेंट होंगे। तो डिटेल एनालिसिस जानेंगे, लेकिन सबसे पहले चैनल पर नया सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। लास्ट वीक भी मार्केट ने परफेक्टली हमारे एनालिसिस के अकॉर्डिंग वर्क किया था, तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि आप डेली ऐसी वीडियो मिस ना करें एंड वीडियो अच्छे लगे तो लाइक भी ज़रूर कर दें। तो चलिए आते हैं हमारे एनालिसिस पार्ट पे। मुहूर्त ट्रेडिंग में ज़्यादा कोई मूव्स हमें देखने को नहीं मिले थे। मार्केट में गैप अप ओपनिंग हुई थी एंड उसके बाद बहुत ज़्यादा मूव्स नहीं देखने को मिले। हमने आपको एडवाइस भी किया था कि आप इंट्राडे ट्रेडिंग अवॉइड कर सकते हैं। गैप अप ओपनिंग के बाद स्लाइटली सेल ऑफ देखने को मिला था। इससे प्रीवियस देखेंगे तो एक्सपायरी वाले दिन मॉर्निंग में प्योरली एक रेंज बाउंड मार्केट थी, ठीक है। उसके बाद फिर इंपॉर्टेंट लेवल जैसे ही ब्रेक हुए, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल जो अभी वर्क कर रहा है मार्केट में, हमें वो बार बार दिख रहा है। लास्ट वीक में कौन सा लेवल था? 39,950 लेवल। इस लेवल के आसपास मार्केट ने बहुत ज़्यादा वर्क किया था एंड परफेक्टली ये लेवल एक्सपायरी वाले दिन भी वर्क करते हुए देखा। जब ये ब्रेक हुआ था काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉल देखने को मिला था एंड दोबारा शार्प बाउंस बैक भी आया मार्केट में। आप देखिए कंटिन्यूस ग्रीन कैंडल्स बन रही है, लेकिन मार्केट इसी लेवल पे स्ट्रगल कर रही है। तो ऑलमोस्ट 40,000 जो साइकोलॉजिकल लेवल है उसके आसपास ही 39,950 लेवल के आसपास ही मार्केट अपना काफ़ी ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रही है अभी मार्केट में। तो एक डिसाइडिंग लेवल हो सकता है, ठीक है। अगर मार्केट इसको ब्रेक करके इसके अबव क्लोजिंग दे देती है तो हमें एक फर्दर ट्रेंडिंग अपसाइड की मार्केट देखने को मिल सकती है। तो इंपॉर्टेंट पहला लेवल जो अपसाइड के लिए है मार्केट में वो होगा 39,950 लेवल। लेकिन जैसा कि हम ओवरऑल देख रहे हैं मार्केट अपर लेवल से सेल ऑफ दिखा रही है, तो लोअर साइड कौन से लेवल्स हैं? पहले जो हमारे टारगेट्स थे वो परफेक्टली अचीव हो चुके थे जब हमने आपको बेयरिश व्यू पॉइंट दिया था। तो इस वीक के लिए क्या ओवरऑल इंपॉर्टेंट लेवल्स होंगे सपोर्ट के, तो उसके लिए चलते हैं डिफरेंट टाइम फ्रेम पे जो हमें इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स बताएंगे। लास्ट वीक भी आपको याद होगा हमने ये दो ट्रेंड लाइन्स आपके साथ डिस्कस की थी। ऑलमोस्ट लोअर ट्रेंड लाइन पे हम क्लोज हुए थे एंड हमने आपको कहा था ये इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन है, यहाँ से मार्केट बाउंस बैक कर सकती है। ये हमारी पहली एक्सपेक्टेशन है और वही एग्जैक्टली हमें देखने को भी मिला था लास्ट वीक ही। परफेक्टली मार्केट ने ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लिया था और यहाँ से अच्छा डिसेंट बाउंस बैक भी हमें देखने को मिला। तो अभी भी यही दोनों ट्रेंड लाइन नेक्स्ट वीक भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। पहली ट्रेंड लाइन इंपॉर्टेंट जो आपका सपोर्ट का वर्क करेगी उसका लेवल आता है 39,200। लास्ट वीक भी हमने बात की थी, ये इंपॉर्टेंट लेवल है। तो अभी भी नेक्स्ट वीक के लिए भी 39,200 एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। नेक्स्ट पूरे वीक के लिए हम बात कर रहे हैं। इसके बिलो कभी भी क्लोजिंग मिलती है मार्केट में तो हमें फर्दर डाउन ट्रेंड देखने को मिल सकता है। मार्केट एक बेयरिश व्यू में आ जाएगी, फिर अपने पोजिशनल शॉर्ट्स आप कैरी कर सकते हैं, पुट्स कैरी कर सकते हैं।
अगर मार्केट 39,200 लेवल को ब्रेक कर देती है क्लोजिंग बेसिस पे, देखिए टू our के टाइम फ्रेम पे हम एनालिसिस कर रहे हैं तो आपको क्लोजिंग बेसिस पे देखना है कि अगर मार्केट की क्लोजिंग 39,200 के बिलो होती है तब मार्केट अब बेयरिश ट्रेंड में एंटर होगी। अभी ओवरऑल जो ट्रेंड था उसमें लोअर साइड टारगेट अचीव हो चुके थे। एग्जैक्टली यहाँ टॉप पे बताया था हमने आपको कि ये मार्केट का रिवर्सल पॉइंट हो सकता है, ये मार्केट का रेजिस्टेंस लेवल है और वहाँ से बहुत अच्छा डिप देखने को मिला है इस लोअर ट्रेंड लाइन तक। अब आपको इस ट्रेंड लाइन को इंपॉर्टेंस देनी है और अभी immediate 39,200 most important next पूरे वीक के लेवल होने वाला है। इन केस ब्रेक होता है तो नेक्स्ट सपोर्ट कहाँ आएगा मार्केट में, वो भी आपको फर्दर बताते हैं कि इन केस 39,200 कभी भी ब्रेक होता है, पहला व्यू पॉइंट यही है कि ये सपोर्ट लेवल है, यहाँ से मार्केट को बाउंस बैक करना चाहिए जैसे लास्ट वीक भी किया था। अगर कोई भी डिप आता है यहाँ पे, पहला ट्रेड आपका उस टाइम कॉल साइड बनना चाहिए कि आप इस डिप को बाय करें। 39,200 के आसपास मार्केट मिले आपको तो वहाँ आपको डिप को बाय करना चाहिए, आपका पहला ट्रेड बनता है। लेकिन अगर क्लोजिंग बेसिस पे ब्रेक हुआ तो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल आएगा 38,650 लेवल, यानी ऑलमोस्ट 600 पॉइंट्स का फॉल हमें देखने को मिल सकता है इन केस मार्केट 39,200 लेवल के बिलो क्लोज होती है। ठीक है, तो पहला व्यू पॉइंट क्या बताया, ये सपोर्ट लेवल है, यहाँ मिलती मार्केट तो यहाँ से बाउंस बैक देखने को मिलना चाहिए, ये हमारा पहला सपोर्ट लेवल है। इन केस ब्रेक होगा क्लोजिंग बेसिस में तो लोअर साइड टारगेट क्या है 38,650, यानी ऑलमोस्ट 600 पॉइंट्स का फॉल फर्दर देखने को मिल सकता है। तो होप आपको पोजिशनल लेवल्स क्लियर हो चुके हैं और परफेक्टली ट्रेंड लाइन वर्क करती है, हम आपको मल्टीपल टाइम प्रूव कर चुके हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारी पुरानी वीडियो जाके देखें, मोर देन 2000 पॉइंट की हमने आपको रैली भी कैच करवाई है। एग्जैक्टली टॉप पे आपको बताया कहाँ पे आपको बुकिंग करनी है, कहाँ से रिवर्सल आएगा, पिन पॉइंट लेवल वर्क करते हैं, ट्रेंड लाइन्स वर्क करती है, लॉजिक के साथ सब कुछ आपको समझाते हैं। तो बहुत अच्छे से ट्रेंड लाइन वर्क करती है, ज़रूर इन पे ट्रस्ट करें और यूज़ करें, बहुत परफेक्टली वर्क करती है। इंपॉर्टेंट लेवल्स वीकली होप आपने नोट डाउन कर लिए होंगे। अब इंट्राडे लेवल्स पे आ जाते हैं। पहला ट्रेड सजेशन हमने आपको क्या दिया है, 39,200 के आसपास मार्केट मिले तो आपको वहाँ लॉन्ग्स में एंट्री करनी है, बाइंग में एंट्री करनी है अगर इसके आसपास आपको डिप मिलता है। ठीक है, अब इंट्राडे लेवल्स की बात कर लेते हैं। Intraday immediate support and resistance level क्या होंगे और क्या ओवरऑल ट्रेंड देखने को मिल सकता है। देखिए अभी भी ट्रेंड के लिए हमें कोई ना कोई ब्रेकआउट चाहिए, या तो मार्केट लोअर साइड 39,200 को ब्रेक करे तो हम लोअर ट्रेंड में एंटर होंगे, जहाँ फर्दर 600 पॉइंट्स का फॉल देखने को मिल सकता है। अप साइड के लिए हमने आपको लेवल क्या बताया, ऑलरेडी ऑलमोस्ट 40,000 लेवल हम मान के चल सकते हैं कि अगर वो ब्रेक होता है तो मार्केट फिर से एक अप ट्रेंड में एंटर हो जाएगी। वहाँ बार बार मार्केट स्ट्रगल कर रही है, वहाँ से बार बार रिवर्सल देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो वीकली आपकी ये दो इंपॉर्टेंट लेवल हो जाते हैं, 39,200 lower side and 40,000 up side. Intraday के लिए क्या लेवल्स होंगे मंडे के लिए, उनकी बात कर लेते हैं। तो इमीडिएट मार्केट में जो सपोर्ट लेवल है वो है 39,500 पहला इमीडिएट मंडे के लिए सपोर्ट लेवल होगा एंड इसके बाद लोअर साइड सपोर्ट 39,300। तो ये दोनों आपके सपोर्ट लेवल्स हैं, ठीक है। एंड अभी लेवल्स के मिड में तो मार्केट जब तक कोई ब्रेकआउट देती है पोजिशनल लॉन्ग्स या पोजिशनल शॉर्ट्स आपको कैरी नहीं करने, ठीक है। इंट्राडे में ट्रेड बनाने, इंट्राडे लेवल्स के अकॉर्डिंग सपोर्ट पहला 39,500 एंड उसके बाद 39,300। रेजिस्टेंस की बात करें तो पहला लेवल आता है 39,700 लेवल, ये पहला रेजिस्टेंस लेवल होगा और इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है 39,950। बार बार मार्केट में परफेक्टली वर्क करता है, एक्सपायरी में भी बहुत अच्छा बाउंस आया और यहीं से मार्केट रिवर्स करती है और काफ़ी ज़्यादा टाइम मार्केट लास्ट वीक यहाँ पे स्पेंड कर चुकी है इस लेवल पे, तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग लेवल है ये। अपसाइड यहाँ पे एक मेजर रेजिस्टेंस है मंडे के लिए भी। अगर कोई बाउंस आता है, अच्छा बाउंस देखने को मिलता है, मार्केट 39,700 को ब्रेक करती है तो आप लॉन्ग्स में ज़रूर एंट्री कर सकते हैं, लेकिन टारगेट रखना है 39,950 तक ही। यहाँ पे एक इमीडिएट इंपॉर्टेंट और मेजर रेजिस्टेंस लेवल है। तो दो सिंपली सपोर्ट लेवल्स क्या बताया हमने आपको, 39,500 एंड 39,300, रेजिस्टेंस 39,700 एंड 39,950। सिंपली लेवल्स को अपने चार्ट्स पे मार्क करना है और उनका मैजिक देखना है, बहुत परफेक्टली वर्क करते हैं। और एक हमारा प्यारा सा इंडिकेटर तो है ही जिसने एक्सपायरी में भी आपको जैकपॉट ट्रेड्स दिए थे और आपको इंट्राडे में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है ये ट्रेड्स बनाने के लिए। क्या नाम है, बहुत बार हम आपको बता चुके हैं, आज आप कमेंट में बताइए कि वो हमारा कौन सा प्यारा सा इंडिकेटर है जो आपको इंट्राडे ट्रेड्स बनाने में हेल्प करता है, ट्रेंड को आइडेंटिफाई करने में भी एंड कैच करने में भी। आपके कमेंट्स का वेट रहेगा। आज की वीडियो में इतना ही। होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। कोई क्वेरी है कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। इसके अलावा जाते जाते वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye.